Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट से संबंधित कुछ अनुच्छेद के बारे में, यानी कि वैसे आर्टिकल जो रिलेटेड है सुप्रीम कोर्ट से। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, दिया गया है कुछ अनुच्छेद के बारे में। तो सबसे पहला यहाँ पे अनुच्छेद दिया गया है अनुच्छेद 124, यानी कि आर्टिकल 124 के बारे में बात हो रहा है। तो आर्टिकल 124 है जो सुप्रीम कोर्ट के किस चीज़ से रिलेटेड है, ये चीज़ हम लोग जानेंगे। तो अगर हम बात करें आर्टिकल 124 का, तो ये जुड़ा हुआ है सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संविधान। ठीक है, जो सर्वोच्च न्यायालय है यानी कि सुप्रीम कोर्ट, तो उसका स्थापना और उसका जो संविधान है उससे रिलेटेड है कौन सा, तो आर्टिकल एक वन ट्वेंटी फोर यानी कि अनुच्छेद 124। अगला दिया गया है अनुच्छेद 125। तो अनुच्छेद 125 की बात करें तो अनुच्छेद 125 संबंधित है जजों का वेतन आदि से, यानी कि जो भी जज है सुप्रीम कोर्ट के उनका क्या सैलरी है, क्या वेतन है, इन सब चीज़ों से जुड़ा हुआ है। कौन सा, तो आर्टिकल 125 यानी कि अनुच्छेद 125 किससे जुड़ा हुआ है, तो जो भी जज है सुप्रीम कोर्ट के उनके वेतन से, ठीक है, उनके सैलरी से जुड़ा हुआ है। अगर अनुच्छेद 126 की बात करें, कौन सा अनुच्छेद 126, तो अनुच्छेद 126 जुड़ा हुआ है कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, यानी कि जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश है उनके नियुक्ति से, उनका अपॉइंटमेंट। ठीक है, कार्यवाहक का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए कि अगर कोई मुख्य न्यायाधीश है, ठीक है, जो जो चीफ जस्टिस है, अगर किसी कारणवश मान लीजिए कि वो वो हट गए, ठीक है, या फिर उनका देहांत हो गया, तो जो तुरंत कोई कार्यवाहक यानी कि उनके बदले किसी को अपॉइंट किया जाता है, तो उससे चीज़ें, उससे रिलेटेड चीज़ें अनुच्छेद 126 यानी कि आर्टिकल 126 में ये चीज़ बताया गया है कि उनका नियुक्ति कैसे किया जाएगा, जो कार्यवाहक के रूप में मुख्य न्यायाधीश को अपॉइंट किया जाएगा। ठीक है, अगला है अनुच्छेद 127। तो अनुच्छेद 127 जो है वो जुड़ा हुआ है तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, जो भी तदर्थ न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति के बारे में इसमें बताया गया है किसमें, तो अनुच्छेद 127 में। देखिए आर्टिकल से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, तो अगर आप कोशिश करिएगा कि देखिए आर्टिकल एक बार में तो याद होगा नहीं, क्योंकि थोड़ा सा तो है नहीं, तो आर्टिकल का ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। ठीक है, जो अनुच्छेद है इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, पहले पार्ट वाइज याद करिए कि कौन से पार्ट में कौन सा आर्टिकल इंक्लूड है, उसके बाद से एक एक आर्टिकल को समझिए। ठीक है, थोड़ा सा समय देना पड़ेगा, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ से रिलेटेड वीडियो देखिएगा। हम भी कोशिश करेंगे अलग अलग तरीके से इसका वीडियो बनाने का, ताकि आप जल्दी से याद कर पाएँ। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अनुच्छेद 128 की तरफ। अनुच्छेद 128 जो है वह है सर्वोच्च न्यायालय की बैठकों से सेना सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति। ठीक है, जो सर्वोच्च न्यायालय में बैठक करके, ठीक है, जो सुप्रीम कोर्ट में, और उसके वजह से जो सेवानिवृत्ति न्यायाधीशों की उपस्थिति होती है उससे जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 128। ठीक है, तो अनुच्छेद 128 को आपको याद रखना है कि सर्वोच्च न्यायालय की बैठकों में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति। ठीक है, अगला है अनुच्छेद 129। तो अनुच्छेद 129 की अगर हम बात करें तो ये जुड़ा हुआ है सर्वोच्च न्यायालय रिकॉर्ड की अदालत हो। ठीक है, जो सर्वोच्च न्यायालय है वो रिकॉर्ड की अदालत हो, वो जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 129 से। ठीक है, अनुच्छेद 129 किससे जुड़ा है, तो सर्वोच्च न्यायालय रिकॉर्ड की अदालत हो।
अनुच्छेद 130 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 130 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 130 जो है ये किस चीज़ से जुड़ा हुआ है, तो ये सुप्रीम कोर्ट की जो सीट है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की जो सीट है उससे जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 130, ठीक है। आर्टिकल 130 किससे जुड़ा हुआ है, तो सीट ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 131। और अगर अनुच्छेद 131 की बात करें तो ये सर्वोच्च न्यायालय का जो मूल क्षेत्राधिकार है उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। जो सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट, तो उसका जो मूल यानी कि बेसिक जो क्षेत्राधिकार है उससे जुड़ा हुआ है, कौन सा, तो अनुच्छेद 131। अगला है अनुच्छेद 131 ए, ठीक है। जो अनुच्छेद 131 अ है इसके बारे में पूछा जा रहा है, जो आर्टिकल 131 ए है वो किस चीज़ से जुड़ा हुआ है, तो ये जुड़ा हुआ है जो केंद्रीय कानूनों की संवैधानिक वैधता, ठीक है, के रूप में सवालों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का विशेष अधिकार क्षेत्र। तो जो केंद्रीय कानून है, ठीक है, उनका संवैधानिक जो वैधता है वो निरस्तर के रूप में सवालों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का विशेष अधिकार क्षेत्र उससे जुड़ा हुआ है, कौन सा, तो अनुच्छेद 131 ए। अगला है अनुच्छेद 132, ठीक है। अनुच्छेद 132 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 132 के बारे में क्या दिया गया है, तो अनुच्छेद 132 जो है ये जुड़ा हुआ है कुछ मामलों में उच्च न्यायालय से अपील में सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार, यानी कि कुछ ऐसे मैटर हो जाते हैं जिसमें जो हाई कोर्ट होते हैं उनसे अपील करेगा जो सर्वोच्च न्यायालय है वो, तो उसी क्षेत्र में क्या है ये जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 132। अगला दिया गया है अनुच्छेद 133। अनुच्छेद 133 की अगर बात करें तो इसमें क्या चीज़ इंक्लूड है, तो इसमें है सिविल मामलों में सिविल सिविल मामलों के संबंध में जो उच्च न्यायालय से अपील में सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार। तो यहाँ पे कुछ मतलब सिविल मैटर का अगर बात हो रहा है तो उसके संबंध में अगर उच्च न्यायालय से अपील में सर्वोच्च न्यायालय का जो अपीलीय क्षेत्राधिकार है वो किस में दिया गया है, तो अनुच्छेद 133 में दिया गया, ठीक है, सिविल मैटर होगा उसमें। अगला यहाँ पे दिया गया अनुच्छेद 134। अनुच्छेद 134 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 134 किसी चीज़ से जुड़ा हुआ है, तो यह है आपराधिक मामलों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार, यानी कि जो भी आपराधिक मामला होता है तो उसके संबंध में अगर सर्वोच्च जो न्यायालय है, जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है, उसका अपीलीय क्षेत्राधिकार जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 134 से, ठीक है। अनुच्छेद 134 से क्या जुड़ा हुआ है, तो आपराधिक मामले के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार। अनुच्छेद 134 ए की अब बात कर लेते हैं, ठीक है। अनुच्छेद 134 ए की बात करते हैं तो जो अनुच्छेद 134 ए है वो सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए प्रमाण पत्र, ठीक है। अगर सुप्रीम कोर्ट में आपको अपील करना है तो उसके लिए जो प्रमाण पत्र है उसकी आवश्यकता होगी, तो ये किस चीज़ में बताया गया, अनुच्छेद 134 ए में बताया गया। अनुच्छेद 135 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 135 जुड़ा हुआ है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मौजूदा कानून के तहत संघीय कानून के क्षेत्राधिकार और शक्तियां, यानी कि जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके द्वारा जो कोई भी मौजूदा कानून है उसके तहत जो संघीय कानून और क्षेत्राधिकार की जो शक्तियां हैं वो चीज़ जुड़ा हुआ है अनुच्छेद 135 में, ठीक है। तो अनुच्छेद 135 इससे जुड़ा हुआ है। अनुच्छेद 136 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 136 के बारे में क्या है, तो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपील करने के लिए विशेष अवकाश, ठीक है। जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके द्वारा जो अपील अगर आपको करना है तो उसके लिए विशेष अवकाश दिया गया, ठीक है, विशेष अवकाश। नेक्स्ट दिया गया है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद एक सौ सैंतीस दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्णयों या आदेशों की समीक्षा, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसके द्वारा जो भी निर्णय और आदेश होंगे उसकी समीक्षा अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में दिया गया है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में वो चीज़ बताया गया। अब बात करते हैं अनुच्छेद एक सौ अड़तीस का, ठीक है, कौन सा, तो अनुच्छेद एक सौ अड़तीस का। अनुच्छेद एक सौ अड़तीस की अगर हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार, सॉरी सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में वृद्धि। तो अनुच्छेद एक सौ अड़तीस में बताया गया है कि जो भी सर्वोच्च न्यायालय यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसके अधिकार क्षेत्र में क्या होगा, वृद्धि के बारे में बताया गया कि इसमें आर्टिकल 138 में, ठीक है। आर्टिकल 139 की अगर हम बात करें अनुच्छेद एक सौ उनचालीस की, तो इसमें बताया गया है कि कुछ रिट्स जारी करने के लिए supreme court of power पर कन्वेंशन, यानी कि कुछ रिट्स जारी करने के लिए जो supreme court of power पर कन्वेंशन के लिए ये चीज़ जो जुड़ा हुआ है किसमें जुड़ा हुआ है, तो अनुच्छेद एक सौ उनचालीस में जुड़ा हुआ है। अब अनुच्छेद एक सौ उनचालीस अ की बात कर लें तो ये में दिया गया है कि कुछ मामलों का स्थानांतरण, ठीक है, कुछ ऐसा मैटर जिसको स्थानांतरण किया जाएगा, तो ये चीज़ किसमें बताया गया, अनुच्छेद एक सौ उनचालीस अ में बताया गया है, ठीक है। तो जो भी चीज़ यहाँ पे बताया गया है आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अभी और भी कुछ अनुच्छेद है जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे और दिया गया अनुच्छेद एक सौ चालीस। नेक्स्ट क्या दिया गया अनुच्छेद एक सौ चालीस के बारे में, यानी कि आर्टिकल वन फोर्टी के बारे में। तो अगर 140 की बात करें तो इसमें दिया गया सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियां, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी जो भी सहायक शक्तियां, ठीक है, कोऑपरेटिव पावर है, उस चीज़ को बताया गया अनुच्छेद 140 में, ठीक है। अनुच्छेद 140 में ये सारी चीज़ इंक्लूड है। अनुच्छेद 141 की अगर हम बात करें तो इसमें बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा घोषित कानून तथा अदालतों अदालतों पर बाध्यकारी है, ठीक है। अगर सुप्रीम कोर्ट द्वारा कोई भी कानून घोषित किया जाता है तो ये सभी अदालत पर क्या होंगे, बाध्यकारी हैं, ठीक है। ये सभी अदालतों पर क्या है, बाध्यकारी है, यानी कि बाध्य है, यानी कि वैलिड है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 142। तो अनुच्छेद 142 की अगर हम बात करें तो इसमें बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों और आदेशों की प्रवर्तन और खोज आदि के आदेश आदेश, ठीक है, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो भी आदेश हैं और आदेशों में जो परिवर्तन है उसमें जो भी चेंजिंग और खोज की आदि के लिए आदेश दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ बताया गया अनुच्छेद 142 में, यानी कि आर्टिकल 142 में। आर्टिकल 143 की अगर हम बात करें तो इसमें बताया गया सुप्रीम कोर्ट से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति, यानी कि जो राष्ट्रपति हैं, देश के प्रेसिडेंट, वो क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट से परामर्श कर सकते हैं, बात विचार कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो पावर राष्ट्रपति को दिया गया ये किस आर्टिकल में इंक्लूड है, तो आर्टिकल 143 में, ठीक है। कौन से आर्टिकल में, आर्टिकल 143 में। अगला आर्टिकल दिया गया है 144, ठीक है। 144 की अगर हम बात करें तो इसमें दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की सहायता में कार्य करने के लिए नागरिक और न्यायिक अधिकार, ठीक है। जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी सहायता में जो भी कार्य करते हैं तो उसके लिए नागरिक और न्यायिक अधिकार जो है वो किस चीज़ में इंक्लूड है, तो अनुच्छेद 144 में, ठीक है। तो अनुच्छेद 144 में क्या बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट की जो सहायक में कार्य करने के लिए नागरिक और न्यायिक अधिकार हो जाएगा। अगला है अनुच्छेद एक सौ चौवालीस ए। तो अनुच्छेद एक सौ चौवालीस ए की बात करें तो इसमें कानूनों की संवैधानिक वैधता से।
संबंधित सवालों के निपटान के लिए विशेष प्रावधान, ठीक है, ये बताया गया अनुच्छेद 144 ए में। अगला है अनुच्छेद 145। अगर अनुच्छेद 145 की बात करें तो इसमें अदालत के नियम आदि बताया गया है, ठीक है, जो भी कोर्ट के लॉ हैं वो चीज़ बताया गया है अनुच्छेद 145 में। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मार्क डाउन कर दे रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला दिया गया अनुच्छेद 146 यानी कि 146। तो अनुच्छेद 146 की अगर हम बात करें तो इसमें क्या बताया गया है कि अधिकारी और नौकर और सर्वोच्च न्यायालय का खर्च, जो भी अधिकारी हैं वहाँ के, वहाँ के जो नौकर हैं और जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके खर्च के बारे में किसमें बताया गया, तो आर्टिकल 146 में बताया गया, ठीक है, आर्टिकल 146 में बताया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया आर्टिकल 147, ठीक है, कौन सा आर्टिकल 147 यानी कि एक सौ सैंतीस, अनुच्छेद 147 के बारे में। तो अनुच्छेद 147 में सब कुछ एक्सप्लेन किया गया, ठीक है, व्याख्या दिया गया है। तो आई होप आपको जो भी चीज़ें यहाँ पे बताई गई होंगी सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल हैं हम यहाँ पे बता दिए हैं। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।